दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel शिखर Study Point पर। दोस्तों हमारी आगामी एग्जाम के लिए टेस्ट सीरीज चल रही थी जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो उत्तराखंड के प्रश्न और भी जीके के प्रश्न भी है इसमें। तो टोटल दस क्वेश्चन हम इसमें देखेंगे और एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ दोस्तों आपके बीस से ज़्यादा प्रश्न इसमें बन जाएंगे। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर कर सकते हैं। तो इंपॉर्टेंट है दोस्तों, उत्तराखंड के प्रश्न भी हैं, जीके के प्रश्न भी हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले दोस्तों और भी पार्ट दिए हैं मैंने आपको, क्योंकि अभी हम पचपन से शुरू कर रहे हैं, छप्पन से पचपन प्रश्न पहले अपलोड हो चुके हैं। आप उसके लिए अलग प्लेलिस्ट बनी है तो आप प्लेलिस्ट में आके उन्हें ज़रूर देखिए। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है कि यहाँ पर आपको भरना है डैश झील विश्व की सबसे लंबी और विश्व की सबसे गहरी झील है। सबसे लंबी भी है और विश्व की दूसरी सबसे गहरी झील है। बैकाल झील, टांगानिका झील, टिटिकाका झील या फिर इरी झील। तो ये आपको बताना है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इसका सही उत्तर जो जो लोग ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं वो बिल्कुल गलत हैं, और जिन जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर ए दिया है वो भी बिल्कुल गलत है। तो टांगानिका झील दोस्तों विश्व की सबसे लंबी और भी दूसरी सबसे गहरी झील है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में पूछा जा सकता है, आप बिल्कुल इसे याद रखेंगे। और बैकाल झील है दोस्तों, ये जो है विश्व की सबसे गहरी झील है, ये आपको याद रखना है। ये जो दूसरी लिखा है मैंने, दूसरी गहरी झील, तो वो है टंगानिका झील, और पहली वो है बैकाल झील, और लंबी झील है हमारी कौन सी, टांगानिका झील। तो इतना आपको याद रखना है। आपने पढ़ा होगा जो कैस्पियन सागर के बारे में, कैस्पियन सागर विश्व की जो सबसे बड़ी झील या खारे पानी की झील है, तो वो आप बड़ी झील है। और मीठे पानी की झील सबसे बड़ी झील आपने पढ़ा होगा बुक में, तो सुपीरियर झील, वो आप याद रखेंगे, एग्जाम में यहाँ से पूछा जाता है। और ये टिटिकाका झील जो आप ऑप्शन नंबर सी में देख रहे हैं, इसको ही दोस्तों हनीमून लेक भी कहा जाता है। ये आप एग्जाम में, एक एग्जाम में बना था एसएससी या किसी एग्जाम में कि हनीमून लेक किसे कहा जाता है, तो ये है टिटिकाका झील, ये आपको याद रखना है। तो बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, ये भी दोस्तों सत्तावनवा क्वेश्चन है, इंडियन एसोसिएशन का विलय भारतीय कांग्रेस में कब हुआ था, या कांग्रेस में कब हुआ? अठारह सौ बयासी, अठारह सौ छियासी, अठारह सौ नब्बे या फिर अठारह सौ सतासी। तो इंडियन एसोसिएशन की स्थापना हुई थी दोस्तों अठारह सौ छिहत्तर में, ये हुई थी कलकत्ता में। सुरेंद्र नाथ बनर्जी और थे इसमें आनंद मोहन बोस, सुरेंद्र नाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस। तो इसका विलय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में हुआ था अठारह सौ छियासी में, और कांग्रेस की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ नहीं सॉरी उन्नीस सौ नहीं, अठारह सौ पिचासी में। और जो कांग्रेस है दोस्तों, यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं कि स्थापना किसने की थी, महात्मा गांधी ने जी ने कौन सा कौन से अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, और बहुत से प्रश्न जैसे प्रथम महिला कौन थी जिन्होंने कांग्रेस की अध्यक्षता किसने की थी, या फिर प्रथम भारतीय महिला कौन थी जिन्होंने की भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की थी, तो सरोजिनी नायडू नायडू थी। वैसे आएगा तो एनी बेसेंट। और एकमात्र भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्ष नहीं महात्मा गांधी ने की थी, वो 1924 में बेलगांव जो है कर्नाटक में पड़ता है, तो वहाँ उन्होंने एक बार अध्यक्षता की थी। तो बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड से संबंधित प्रश्न है, कार्तिकेयपुर राजवंश में नरपति नामक अधिकारी का मुख्य काम क्या था या क्या होता था? कार्तिकेयपुर राजवंश में नरपति नामक अधिकारी का मुख्य काम क्या होता था? सीमाओं की सुरक्षा करना, गिरिद्वारों की रक्षा करना, व्यक्तियों पर निगरानी, या फिर नदी घाटों पर आगमन सुविधाओं कर वसूली। तो सीमाओं की सुरक्षा के लिए होते दोस्तों कौन? प्रांतपाल। ये एक दोस्तों अधिकारी थे, उनका पद हुआ करता था कार्तिकेयपुर राजवंश में, कार्तिकेयपुर राजवंश में। और गिरिद्वारों की जो है, गिरिद्वारों के रक्षक होते दोस्तों वो होते थे कौन? घटपाल। और प्रांतपाल हो गए सीमाओं की, घटपाल हो गए गिरिद्वारों के रक्षक, और व्यक्तियों पर निगरानी के लिए ही होते थे कौन? वर्मपाल। वर्मपाल बचा आपका ऑप्शन नंबर डी नरपति। तो 9 से 9 आपने नदी घाटों पर आगमन सुविधा व कर वसूली, बहुत से लोगों के ये उत्तर सही भी हुआ होगा। बाकी कार्तिकेयपुर राजवंश की जो स्थापना की थी वो वासुदेव वसंतदेव ने की थी और लगभग चौदह नरेशों ने इसमें साधन किया था तीन सौ वर्षों तक। तो ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, जौनसारी जनजाति में डिगुबा क्या है? जौनसारी जनजाति में डिगुबा क्या है? वस्त्र, रिवाज, भोज्य पदार्थ या फिर झाड़ फूक की प्रथा। दोस्तों झाड़ फूक की प्रथा जौनसारी में पाई जाती है वो बाईथा है, ये आपको याद रखना है। झाड़ फूक की एक विधि या प्रथा है जो भी कहें वो है जौनसारी जनजाति में प्रचलित है। जौनसारी आपको दोस्तों देहरादून में मिल जाएंगे, जौनसार, जौनसार बाबर क्षेत्र में। और जौनसारियों की जो भाषा है वो जौनसारी है, ये आपको याद रखना है। और जौनसारी दोस्तों उत्तराखंड राज्य में दूसरा बड़ा जनजातीय समुदाय है, दूसरा बड़ा। याद रखना ऑप्शन में रहेगा कि कौन सा सबसे बड़ा जनजातीय समुदाय उत्तराखंड में है, थारू, जौनसारी। तो थारू सबसे बड़ा है, पहले नंबर पर है, दूसरा कहा मैंने आपसे जौनसारी, तो ये आपको याद रखना है। तो ये है दोस्तों जौनसारी जनजाति में डिगुबा, ये परीक्षावाणी की बुक आपने डीप में पढ़ी होगी तो वहाँ आपको मिल जाएगा। तो ये है वस्त्र, ये जौनसारी लोग ऊन से बनी टोपी को डिगुबा कहते हैं, तो ये आपको याद रखना है। तो बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार ने अकाल संहिता कब प्रचारित किया? ये दोस्तों थोड़ा सा आधा ही टाइप हुआ है। भारत सरकार ने अकाल संहिता कब प्रचारित किया? तो कब प्रचार किया उसका? तो अठारह में, अठारह में, अठारह में, अठारह में। तो दोस्तों अकालों को रोकने और अकाल पीड़ितों की सहायता करने के लिए भारत सरकार ने अकाल संहिता की जो प्रचारित किया था या स्थापना, तो ये होती है अठारह में। तो ये आपको याद रखना है। काफ़ी दोस्तों एग्जाम में भी जब कुछ भी सन एग्जाम में पूछा जाता है, जैसे इकोनॉमिक्स के कुछ भी जो सन है कि ये कब हुआ था वो कब हुआ था, तो काफ़ी ऑप्शन इस तरह के ही रहते हैं, तो काफ़ी कन्फ्यूजन हो जाता है। अठारह सौ पचहत्तर, अठारह सौ तिरासी, पिचासी, तिरसठ, तो क्या जो करा हो जाते है अगर नहीं पढ़ा होता है तो। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि रम्माण उत्सव को यूनेस्को की विश्व विरासत श्रेणी या विश्व विरासत सूची में कब शामिल किया था? तो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि यूनेस्को की स्थापना कब हुई थी। यूनेस्को की स्थापना कब हुई थी? तो रम्माण उत्सव को जो कि दोस्तों कहाँ मनाया जाता है, तो इसे चमोली जनपद में मनाया जाता है, चमोली जनपद के सुलुड़ डुंगरा गांव में। ये आपको याद रखना है। इससे संबंधित पिछले बार प्रश्न पूछा गया था। इसमें मुखौटा के साथ नृत्य होता है, ये बिल्कुल है कि मुखौटा के साथ नृत्य होता है, ये आपको याद रखना है। चमोली जनपद में होता है। और इसे एग्जाम में पूछा गया है कि कब इसको विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया था। इसमें ढोल का प्रयोग नहीं होता है, या ढोल का प्रयोग इसमें वर्जित है। तो इसे यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया था 2 अक्टूबर 2008 में, नहीं 2009 में। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही है। तो बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। तो उत्तराखंड में दोस्तों मेलों से प्रश्न पूछे जाते हैं। अगर आपने उत्तराखंड का सिलेबस दिया होगा तो उत्तराखंड में गाड़ गधेरे वो भी अगर है उसमें सिलेबस में दिया हुआ है। तो हरियाली पूड़ा मेला कहाँ लगता है, ये है हमारा अगला प्रश्न। कर्णप्रयाग, देवप्रयाग, गंगोलीहाट, ऊखीमठ। इसमें दोस्तों जनपद ना पूछकर सीधे कहाँ है ये आपसे पूछ लिया गया है कि जनपद के अंदर कहाँ लगता है। तो इसका सही उत्तर गंगोलीहाट नहीं है, ऊखीमठ नहीं है, तो ये है कर्ण प्रयाग में। और कर्ण प्रयाग है चमोली में, चमोली के दोस्तों नौटी गांव में लगता है, ये आपको याद रखना है। और ये चैत माह में लगता है, चैत माह में हरियाली पूड़ा मेला, ये आपको याद रखना है। तिमुणा मेला भी बद्रीनाथ में लगता है। और गौचर मेला जो कि 1943 में कमिश्नर बर्नेडी ने उसकी शुरुआत की थी, वो भी गौचर चमोली में लगता है। बहुत सारे मेले हैं उत्तराखंड में, लगते ही रहते हैं दोस्तों।
तो अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रशासन पर विधायी नियंत्रण का एक तरीका नहीं है। तो भारत में प्रशासन पर विधायी नियंत्रण का एक तरीका नहीं है। प्रश्न, संकल्प, सदन का विघटन या अविश्वास प्रस्ताव। प्रश्न है, संकल्प है, अविश्वास प्रस्ताव ये भी है, सदन का विघटन नहीं है। तो ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत सारे संस्थान हैं और यहाँ से एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। भारतीय वन सर्वेक्षण का मुख्यालय स्थित है देहरादून, कोलकाता, लखनऊ या फिर नागपुर। तो नीरी का है नागपुर में। तो भारतीय वन सर्वेक्षण ये है दोस्तों हमारे दून में, देहरादून, ये आपको याद रखना है। भारतीय वन सर्वेक्षण की स्थापना हुई थी दोस्तों उन्नीस सौ इक्यासी में और इसका मुख्यालय स्थित है, जो आपसे एग्जाम में इस प्रश्न में पूछा गया है, तो ये है देहरादून में। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन और आज का आपका आखिरी क्वेश्चन। तो उत्तराखंड राज्य में सर्वाधिक प्रतिशत वन क्षेत्र किस नदी बेसिन में पाया जाता है? उत्तराखंड राज्य में सर्वाधिक वन क्षेत्र किस नदी बेसिन में पाया जाता है? टोंस, कोसी, यमुना और भागीरथी। तो सबसे ज़्यादा जो वन प्रतिशत वन क्षेत्र नदी बेसिन है वो दोस्तों पाया जाता है टोंस में। टोंस में ये आपको याद रखना है। टोंस के बाद बात करेंगे सबसे ज़्यादा कोसी में और कोसी के बाद फिर यमुना में। तो ये तीन है। अगर टॉप तीन नदियां या चार नदियां क्रम वाइज पूछा जाता है तो आपको टॉप तीन इतना याद रखना है, टोंस, कोसी, यमुना। टोंस, कोसी, यमुना सर्वाधिक ज़्यादा है, ये आपको याद रखना है। और सर्वाधिक लंबी नदी दोस्तों, सबसे लंबी नदी उत्तराखंड की वो है काली नदी। अगर काली भी ऑप्शन में होता तो, तो काली दो सौ बावन किलोमीटर है काली की लंबाई, ये आपको याद रखना है। कोसी की एक सौ अड़सठ है, यमुना की एक सौ छत्तीस है, भागीरथी की एक, भागीरथी की दो सौ पाँच है और टोंस की है एक सौ अड़तालीस। तो ये आपको याद रखना है। तो ये थे दोस्तों आज के प्रश्न, मिलते हैं अगले वीडियो में। तो आपको क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे दोस्तों, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कुछ आपको जरूर सीखने को मिला होगा। तैयारी करते रहिए, तो मई में आपका एग्जाम है। तो thank you friend, thank you so much.